Hello people, hope you all are doing well. आज हम लोग बात करेंगे सेक्शन 214 IPC के बारे में। सेक्शन 214 IPC हमें बताता है ऑफरिंग गिफ्ट और restoration of property in consideration of screening offender. देखो सेक्शन 213 में हम लोगों ने बात की थी कि जो इंसान गिफ्ट ले रहा है, अब जो इंसान गिफ्ट ले रहा है वो तो गलत है ही है, साथ ही साथ जो इंसान गिफ्ट दे रहा है वो भी गलती कर रहा है, ठीक है, तो उसने भी ऑफेंस कमिट किया है, उसको भी पनिशमेंट मिलनी चाहिए। तो ऐसे इंसान को जो इंसान गिफ्ट दे रहा है उसको पनिशमेंट मिलेगी under section 214 IPC। So whoever gives or causes or offers or agrees to give or cause, कोई भी इंसान अगर देता है या फिर ऑफर करता है, अग्री करता है देने के लिए, any gratification to any person, किसी भी तरीके का ग्रेटिफिकेशन किसी भी इंसान को, माइंड you any person लिखा है तो कोई भी इंसान, ठीक है, और restores or causes the restoration of any property to any person, या फिर कहता है कि अगर तुमने ऐसा कर दिया तो मतलब अगर तुमने उसको बचा लिया जिसको वो बचवाना चाहता है, जो ऑफेंडर है उसको बचवाना अगर चाहता है, उसका मान लो बेटा है, ठीक है, वो उसको बचाना चाहता है और उससे कहता है कि अगर सामने वाले इंसान से बोलता है कि अगर तुमने उसको बचा लिया तो मैं तुम्हें ये जो इतनी लैंड है, ये दस बीघा जो लैंड है मैं ये तुम्हें दे दूँगा, ठीक है, इस तरीके की वो बात करता है। तो प्रॉपर्टी भी इसमें इंक्लूडेड है। In consideration of that person concealing an offence, कि वो उस ऑफेंस को छुपा रहा है, और of his screening any person from legal punishment, या फिर वो चाहता है कि उस इंसान को जिसके लिए वो ये सब कर रहा है उसको लीगल पनिशमेंट से बचा लिया जाए, और of his not proceeding against any person for the purpose of bringing him to legal punishment, या फिर उस इंसान के खिलाफ कोई भी लीगल मतलब कोई भी प्रोसीडिंग, क्रिमिनल प्रोसीडिंग ना हो। सो, अगर उसने गिफ्ट ऑफर किया है, जिस इंसान ने गिफ्ट ऑफर किया है उस ऑफेंस की पनिशमेंट जो है वो कैपिटल पनिशमेंट है, तो ऐसे इंसान को सात साल की सजा मिलेगी जिसने गिफ्ट ऑफर किया है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा सिमिलैरिटीज है पनिशमेंट के बीच में, जो गिफ्ट दे रहा है, जो गिफ्ट ले रहा है, सारी चीजें पनिशमेंट के मामले में सेम है। सात साल की सजा उधर भी मिल रही थी, सात साल की सजा इधर भी मिल रही है, ठीक है। सो, और अगर आप आजीवन कारावास का ऑफेंस है या फिर दस साल तक के इम्प्रिजनमेंट का ऑफेंस है तो तीन साल तक की सजा मिलेगी गिफ्ट देने वाले को, गिफ्ट ऑफर करने वाले को, और फाइन के लिए भी वो लाइबल होगा। फिर वही चीज है कि अगर दस साल तक, दस साल से कम तक की इम्प्रिजनमेंट है, ठीक है, तो फिर वन फोर्थ पार्ट की सजा, वन फोर्थ पार्ट जो लॉन्गेस्ट टर्म उसका होगा वो सजा मिलेगी गिफ्ट देने वाले को। एक्सेप्शन यहाँ पर यह है, the provisions of section 213 and 214 do not extend to any case in which the offence may lawfully be compounded.
देखो सेक्शन 213 में और सेक्शन 214 में गिफ्ट लेन देन की जो बात हो रही है, ये वहाँ तक ये प्रोविज़न जो इसमें दिए हुए हैं, ये उसमें एक्सटेंड नहीं करते कि मान लो कोई छोटा मोटा अगर ऑफेंस है, यहाँ पे तो बड़े बड़े ऑफेंसेस की बात करी गई है, अगर कोई छोटा मोटा ऑफेंस है और वो लॉफुली कंपाउंड किया जा सकता है, उसे मतलब आपस में समझौता करके उसे खत्म किया जा सकता है, दोनों पार्टीज़ अगर आपस में समझौता कर ले, अगर कोई छोटा मोटा ऑफेंस है माइंड you अगर दोनों पार्टीज़ आपस में समझौता कर लेती हैं तो फिर ये सारे सेक्शंस काम में एक्शन में नहीं आएँगे। अगर कोई बड़ा ऑफेंस है, तभी ये दोनों सेक्शंस काम में आते हैं। छोटे मोटे ऑफेंस के लिए अगर वो लॉफुली उसको कंपाउंडेड कंपाउंड किया जा सकता है तो वो बाहर बाहर जैसे आउट ऑफ़ कोर्ट सेटलमेंट होता है जिन केसेस का कभी कभी जो होते हैं सेटलमेंट तो वो वैसे हो सकता है, तब ये सेक्शन नहीं लगेगा। कोई बड़ा ऑफेंस है सीरियस ऑफेंस है, तभी इस सेक्शन ये दोनों सेक्शंस एक्शन में आएँगे, ठीक है? तो I hope आप लोगों को ये वाला सेक्शन भी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो please let me know in the comment section और अगर आप लोग इस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.